आपको भी यह काम करके यहां पे लोगों की हेल्प करके रीवा का बेनसीन हेल्पिंग सोसल बिल फेर सोसाइटी भोपाल में बना गरीबों का सहारा फुटबात में लेटे हुए बे सहारा लोगों को वितरड किया गया कंबल नमस्कार मैं हूं सिवंकुसवाहा और आप देख रहे हैं दाखबरदान्यों खबर मद्ध देश के भोपाल से है गरीबी की आग में तब कर जब सोना निकलता है तो उसकी चमक समाज में किस कदर बिखरती है इसकी बानगी हमको अकसर देखने को मिलती है अकसर ऐसे परिवार जो बहुत गरीब होते हैं जिनकी दो वक्त की रोटी का ठीकाना नहीं होता इन परिवारों और उनके बच्चों को अगर किसी की थोड़ी भी मदद मिल जाए तो ये अपनी जीत और मेहनत से ऐसा मुकाम हासिल करते हैं कि सभी देख कर दंग रह जाते हैं रिवा में भी वेनसिन हेल्पिंग सोसल विलफियर सोसाइटी भी ऐसे ही भले काम में जुटा है अक्सर कहा जाता है कि किसी का दुख हम गहराई से तभी महसूस कर पाते हैं जब हम खुद उनके दर्द में सामिल हो जाएं यह बास सही भी है क्योंकि किसी के दुख दर्द में सहानों भूती रखना एक अलग बात है और किसी के दर्द को अपना समझ कर मैसूस करना अलग बात है बेनसिन हल्पिंग सोसल विलफेर सोसाइटी से जुड़े लोग भी इन गरीब और बेसहारा महिलाओं और बच्चों के दर्द को बहुत गहराई से समझते हैं तब ही तो उनके साथ कदम से कदम मिला कर आखड़े हुए हैं इस एंजियो के माध्यम से ये लोग बेसहारा महिल चाहँ और बच्चों की मदद करने के बेहत सराहनी कामों में जुटे हैं इस एंजियो के लोग गरीब और दुखियो की मदद के लिए हमेसा तैयार रहते हैं इसी क्रब में इस एंजियों ने एक बार पिर ऐसे ही लोगों की सामाजिक संगतनों सहीथ अन्य संवानित लोग भी सामिल हुए इस नेयक काम में पहुंची बेन सिंग helping society welfare की अध्य चिसलेसा सुकला ने बताया कि यह रीवा जिला बेन सिंग helping social welfare society जो गरीब और बे सहारा महिलाओं बच्चों कि भोजन और पढ़ाई लिखाई का नेक काम करता है इसी काम को आगे बढ़ाने के लिए हम लोग यहां ही कठा हुए हैं इस संस्था के द्वारा ऐसे बच्चे जो पढ़ाई लिखाई में तेज हैं लेकिन गरीबी के चलते नहीं पढ़ पा रहे हैं उनको आर्थिक मदद भ बात कहा कि जो लोग इस से चला रहे हैं यह उनका बहुत अच्छा प्रयास है उमीद है कि और लोग भी इस तरह के नेक कामों से जुड़ेंगे ऐसी जानकारी के लिए देखते रहे दाखबरदाने हुच तब तक के लिए धन्नवाद